नमस्कार, aarybhatta Pathshala पर आज के इस वीडियो में हम नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा 2024 जो जनवरी में आयोजित होने वाली है उसके अंक ganit के मॉडल पेपर को हम हल करेंगे। किस प्रकार के सवाल पूछे जाते हैं नवोदय विद्यालय में की जो परीक्षा होती है प्रवेश परीक्षाओं में। तो सवाल नंबर 41 है, इसमें 20 सवाल पूछे जाते हैं। कुल कुल प्रश्न जो आते हैं वो 20 आते हैं 80 में से ganit विषय से, इकतालीस से 60। तो पहला प्रश्न है, चौंसठ के सभी गुणनखंडों की संख्या कितनी होगी? तो चौंसठ के सभी गुणनखंड मतलब चौंसठ को कौन कौन सी संख्या विभाजित करती है? तो चौंसठ को एक, दो, चार, उसके बाद में आठ, के बाद में सोलह, सोलह के बाद में बत्तीस और बत्तीस के बाद में चौंसठ। तो चौंसठ को एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात, ये सात संख्याएं पूर्णतया विभाजित करती हैं। तो ये गुणनखंडों की संख्या हो गई सात। तो पहला सवाल जो है हमारा उसमें ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर होगा। सात गुणनखंडों की संख्या होती है। चौसठ के सभी गुणनखंड कितने हैं? सात है। उसके बाद में अगला सवाल है, वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी होगी जिसे छह, आठ और बारह से विभाजित करने पर प्रत्येक दिशा में एक शेष बचे? तो इन तीनों संख्याओं से कौन सी संख्या विभाजित होगी पहले तो वो निकालेंगे, छोटी से छोटी कौन सी संख्या। तो इन तीनों का हम एलसीएम निकाल लेते हैं, क्योंकि एलसीएम जो आता है वो तीनों संख्याओं से पूर्णतः विभाजित होगा। दो से विभाजित होगा तीन बार और ये चार बार, बारह छः बार, फिर दो से विभाजित होगा तीन बार, तीन का तीन ऐसे ऐसे आ जाएगा, चार दो बार हो जाएंगे और छः तीन बार, फिर दो से विभाजित होगा तीन वैसे के वैसे आ जाएंगे, दो एक कम दो और तीन। अब होगा तीन, तीन से विभाजित एक बार और एक और एक बार, ठीक है। तो ये संख्या आई है, गुणनखंड जो आए हैं दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन, दो तिया छः, छः दोना बारह और बारह दोना चौबीस। तो चौबीस तो वो संख्या है जो इन तीनों से पूर्णतया विभाजित होगी, ठीक है। अब प्रत्येक दशा में शेष कब बचेगा? जब इसमें हम क्या जोड़ देंगे, एक जोड़ देंगे, ठीक है, क्योंकि ये संख्या पूर्णतया तीनों छह, आठ और बारह से पूर्णतया विभाजित है ये संख्या। तो एक जोड़ने के बाद प्रत्येक दशा में क्या बचेगा, एक बचेगा। तो वो संख्या क्या हो जाएगी, पच्चीस हो जाएगी। वो संख्या क्या हो जाएगी, पच्चीस। अब पच्चीस में छह, आठ और बारह तीनों का भाग देंगे तो प्रत्येक दशा में क्या बचेगा, एक शेषफल। तो वो संख्या कौन सी है, पच्चीस। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर होगा।
अगला सवाल है व्यंजक बारह माइनस आठ भाग चार गुणा दो प्लस छः का मान है। तो व्यंजक जो है बारह माइनस आठ भाग चार गुणा दो प्लस छः का हमें क्या निकालना है, मान निकालना है। तो सबसे पहले हम भाग करते हैं, जो बारह और चार का भाग आठ में दो बार माइनस दो गुणा दो प्लस छः। उसके बाद में हम करेंगे गुणा, पहले भाग करते हैं फिर गुणा करेंगे। बारह माइनस दो गुणा दो चार प्लस छः। फिर हम करते हैं जोड़ और उसके बाद में करते हैं घटाओ। बारह और छः को जोड़ेंगे तो अठारह माइनस चार बराबर उत्तर आ जाएगा हमारे पास में चौदह। तो ऑप्शन नंबर सी हमारे इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा।